Hello everyone, welcome back to our Java programming series. और आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे सिलेक्शन कंस्ट्रक्ट, राइट। तो प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने कवर किया था टर्नरी ऑपरेटर या कंडीशनल ऑपरेटर। और कंडीशनल ऑपरेटर के साथ प्रॉब्लम क्या है कि अगर आप यहाँ पे कंडीशन सप्लाई करते हो तो इसके अंदर आपको सिंबल्स याद रखने पड़ेंगे, राइट। और मैं क्या चाह रहा हूँ कि आपका जो प्रोग्रामिंग लिखने का तरीका है वो थोड़ा सिंपल होना चाहिए और वो ज़्यादातर इंग्लिश लैंग्वेज से ज़्यादा क्लोज होना चाहिए। यहाँ पे क्या होता है कि आपको सिंबल के थ्रू आपको समझना है कि हमारा जो लॉजिक है वो कैसे लिखा हुआ है, राइट। अगर आपका कंडीशन ट्रू है तो क्वेश्चन मार्क के बाद जो स्टेटमेंट लिखेंगे उसको प्रोसेस करेगा, और अगर कंडीशन फॉल्स है तो कोलोन के बाद का डिस्प्ले करेगा, right. So here you have to remember the symbol. लेकिन मैं क्या चाह रहा हूं कि आप जो लॉजिक लिखो वो ज़्यादातर इंग्लिश लैंग्वेज के ज़्यादा क्लोज होगा, तो उसे लिखना और समझना दोनों आसान हो जाएगा, राइट। तो इसको समझने के लिए सबसे पहले हम लोग चलते हैं अपने ब्राउजर के ऊपर में, और वहां पे मैं आपको समझाता हूं कि ये कैसे काम करता है और कैसे हम लोगों को अपना लॉजिक बिल्ड करना है, राइट। तो प्रोग्राम को लिखने से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि आप पहले उस लॉजिक को समझो कि किस तरह से प्रोग्राम बिहेव करता है, कैसे प्रोग्राम हमारा रिजल्ट देता है और किस तरह से हम उसका सॉल्यूशन फाइंड करते हैं, राइट। जब आप प्रोग्रामिंग की तरह सोचना शुरू कर दोगे ना तो उसे लिखना भी बहुत आसान हो जाएगा, केवल आपको सिंटैक्स को ध्यान में रखना होता है, right. So let's come to our page and try to understand that how it works, right. So यहाँ पे हम लोग सबसे पहले समझ लेते हैं सिलेक्शन कंस्ट्रक्ट, और सिलेक्शन कंस्ट्रक्ट में हम लोग करेंगे if else, right. तो if else को हमें कब यूज करना है उसको पहले देख लेते हैं, राइट। जब आपके पास केवल दो ही डिसीजन हो कि अगर कंडीशन ट्रू होगा तब मुझे क्या करना है और अगर फॉल्स होगा तब क्या करना है, तो उस केस में आप if else का यूज करो, राइट। सपोज करो कि यहाँ पे एक बॉक्स है और इस बॉक्स के अंदर में डिसीजन का काम होगा, right. So here is our decision box, so this is our decision box, और एक हम लोग ले लेते हैं यहाँ पे यूजर, राइट। तो यूजर यहाँ पे है और यूजर के थ्रू हम लोग क्या करें और यूजर किसको हम लोग ट्रीट करें कि सपोज करो कि हम आप एक यूजर हो, राइट। और ये डिसीजन मेकर को एक काम दिया गया है कि अगर कोई यूजर आपके पास आता है तो आपको क्या चेक करना है कि वो जो यूजर है वो एक वीआईपी यूजर है या एक जनरल पब्लिक है, राइट। अगर वो वीआईपी यूजर होगा तब मुझे कुछ स्पेशल ट्रीटमेंट करने हैं, और अगर वो एक जनरल गेस्ट है तो उसके साथ कुछ अलग ट्रीटमेंट करना है, राइट।
तो जब ये यूजर आएगा तो अपने साथ अपना आइडेंटिटी लेकर के भी आएगा, राइट। तो यहाँ पे अगर हम लोग एज्यूम करें कि ये यूजर है और ये यूजर हमारा एक VIP हो सकता है, राइट, और अगर VIP user नहीं है तो जनरल गेस्ट हो सकता है, राइट। तो यही एक दो ऑप्शन है आपके पास कि यूजर या तो VIP होगा और नहीं तो जनरल गेस्ट होगा, राइट। अब ये डिसीजन मेकर क्या करेगा, ये डिसीजन मेकर चेक करेगा कि आप अगर VIP हो, अगर VIP हो गए तो आपको एक VIP lodge दिया जाएगा, राइट। और अगर आप जनरल पब्लिक हो, एक जनरल गेस्ट हो, तो आपको अलग रूम दिया जाएगा, right. So this first room is made for the VIP guest, right. और यहाँ पे जो सेकेंड वाला है वो जो रूम मिलेगा वो जनरल गेस्ट वाले के लिए मिलेगा, right. So this is for the general guest. तो यहाँ पे हम लोग अभी पॉइंट आउट कर लेते हैं कि this is for the VIP and the second one is for the general guest. So I hope आपको समझ में आ गया होगा कि जो भी कैंडिडेट आएगा, जो भी यूजर होगा, उस यूजर को अपना आइडेंटिटी बतलाना होगा, राइट। तो यहाँ पे डिसीजन मेकर चेक करेगा कि आप अगर VIP हो then you have to go to this VIP lodge, और अगर आप VIP छोड़कर कुछ भी हो, आप जनरल गेस्ट हो, पब्लिक हो, क्लाइंट हो, या फिर कोई क्लर्क हो, मैनेजर हो, डजेंट मैटर, आपको जाना है जनरल गेस्ट रूम के अंदर, राइट। तो इस पॉइंट को हम लोग कैसे लिखेंगे इस सिंटैक्स के थ्रू, तो उसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे देखो कि मुझे लिखना है if and then here we have to check the condition, right. और जो कंडीशन है वही हमारा ये बॉक्स है, राइट। इसी के अंदर में हमारा decision-making होगा। तो जो बॉक्स वाला पार्ट है उसको हमने लिख दिया इफ वाले में, राइट। और अगर ये हमारा कंडीशन चेक होता है और कंडीशन सही निकलता है then we have to send them to VIP room, right. So यहाँ पे जो स्टेटमेंट हम लोग लिखेंगे वो स्टेटमेंट किसके लिए होगा, तो ट्रू के लिए, राइट। कि अगर यहाँ पे कंडीशन हमने चेक किया कि अगर वो जो गेस्ट है वो VIP है या जो पर्सन है वो VIP है, then we have to send them to the VIP room, right. और अगर नहीं निकला, राइट, तो मुझे एल्स करके जो लिखेंगे स्टेटमेंट उसको प्रोसेस करेगा, right. So here is the statement for false, और इसके अंदर में हम लोग स्टेटमेंट लिख देंगे। So this is the general syntax for if and else. अब यहाँ पे देखो इस चीज को हम लोग कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, तो इसके लिए चलते हैं हम लोग अपने VS Code के अंदर में और इसको इंप्लीमेंट करके चेक करते हैं। So here is our VS Code, और इनपुट लेने के लिए आपको पता है पिछले क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था स्कैनर क्लास का, राइट। और स्कैनर का हम लोगों ने ऑब्जेक्ट यहाँ पे बना लिया था SC, और उसके बाद हम लोग यूजर से इनपुट लिए थे, राइट। तो अब की बार जो इनपुट लेना है मुझे वो लेना है कि यूजर का टाइप क्या है, आइदर VIP और अदर्स। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, तो VIP और अदर्स लेने के लिए मुझे टाइप जो इनपुट करना पड़ेगा वो होगा स्ट्रिंग, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ले लेते हैं user and then we have to input the user type, right. तो यहाँ पे हम लोग मैसेज भी डाल देते हैं कि इंटर यूजर टाइप, राइट। और यहाँ पे जब मुझे स्ट्रिंग वैल्यू लेना पड़ेगा तो स्ट्रिंग वैल्यू लेने के लिए हम लोगों ने वेरिएबल बनाया था यूजर, और inside the user we have to take the string from the user, right. तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, sc.next। तो यूजर हमने यूजर से इनपुट करवा लिया और अब यहाँ पे मुझे डिसीजन लेना है, राइट। तो डिसीजन लेना ही मेन इंपॉर्टेंट काम है। यहाँ पे देखो कि डिसीजन बॉक्स के अंदर में जाना है और मुझे डिसाइड करना है कि यूजर का टाइप VIP है या कुछ और है, राइट। ऑल राइट, यहाँ पे हम लोगों ने यूजर से इनपुट कर लिया कि यूजर का टाइप क्या होगा और उसके बाद हम लोग यहाँ पे कंडीशन चेक करेंगे। तो देखो यूजर यहाँ पे एक स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट है और स्ट्रिंग कंपैरिजन करने के लिए हम लोग यहाँ पे उसका एक फंक्शन यूज कर लेते हैं इक्वल्स, राइट। और इक्वल्स क्या होना चाहिए, तो यहाँ पे आप सप्लाई कर दो VIP, right. So if the user equals VIP then we have to send them to VIP room, right. तो यहाँ पे मैसेज कर लेता हूँ मैं system.out.println and then print here is the go to VIP room, right. और अगर ये गलत होता है then we have to send them to general room, right, the guest room. तो यहाँ पे मैं मैसेज कर लेता हूँ system.out.println and then go to guest room. All right, save it and compile our code. तो कंपाइल करने के लिए आपको मालूम है Java C, and it is successfully compiled. Then again run it. तो यहाँ पे हम लोग को पूछ रहा है कि कौन सा यूजर टाइप है। So here is the VIP. So okay, we are getting here go to VIP room. और अगर मैं VIP नहीं डालूं, राइट, तो यहाँ पे जनरल हम लोग डालते हैं कि I am the general public, then go to guest room. Very good. So I hope आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हम लोगों को अपना लॉजिक बिल्ड करना है, राइट। और जब एक बार आपका लॉजिक क्लियर हो गया ना, तो केवल आपको समझना है कि सिंटैक्स मुझे कैसे लिखना है। अब यहाँ पे जो हमने यूज किया ना एक इक्वल्स नाम का method, that is the string method, right. और इसको हम लोग धीरे धीरे समझेंगे कि स्ट्रिंग एक क्लास है, उसके अंदर में बहुत सारे इनबिल्ट मेथड हैं और उस मेथड के थ्रू हम लोग इस वैल्यू को कंपेयर करेंगे। All right, so that's all for this video. We will see you in the next video. Till then, bye bye.